दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, एक बहुत क्विक वीडियो बना रहा हूँ और बहुत इन्फॉर्मेटिव है आप लोगों के लिए, क्योंकि काफ़ी लोग मेरे से पूछ रहे थे कि जो Water Connection है यानी कि कूलेंट Connection है, इसका क्या इंपॉर्टेंस है, क्या लगवाना चाहिए cng kit में कि नहीं लगवाना चाहिए, इससे क्या बेनिफिट है और क्या इसके बैड इफेक्ट हैं, ये सभी चीज़ें आज के इस वीडियो में कवर होने वाली है। तो सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा कि आपको सबसे पहले ये जानना पड़ेगा कि cng kit में कूलेंट Connection का क्या काम होता है और इंजन में कूलेंट Connection का क्या काम होता है। तो देखिए, सबसे पहले बता दूं, इंजन में जो कूलेंट Connection होता है वो इंजन को, इंजन के टेम्परेचर को मेंटेन रखने के लिए होता है। और वो काम कैसे करता है, जैसे पूरा ये इंजन है ना, इंजन के साइड की वॉल्स में जिसको कहते हैं कूलेंट जैकेट, जी हाँ, उसमें रन करता है पूरा कूलेंट। कूलेंट और वाटर जो भी मिक्सअप होता है, उसका मिश्रण होता है, ये पूरे में रन करता है, यानी कि इसकी दीवारों में रन करता है, जिसको कूलिंग जैकेट्स कहते हैं। इसकी वजह से इसका टेम्परेचर मेंटेन रहता है। पर अब हम बात करते हैं cng kit की। तो cng kit में जो Water Connection का इंपॉर्टेंस है सिर्फ और सिर्फ इतना ही है कि भैया आपके यहाँ पर अगर बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ती है, आप हाई एल्टीट्यूड पे रहते हो, बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी हो रही है, तो उस समय पर cng स्विच जल्दी हो जाएगी, क्योंकि कूलेंट बहुत तेज़ी से इसमें हीटअप होता है और कूलेंट अगर इसमें सर्कुलेट होना शुरू होता है तो इसका टेम्परेचर जो है जल्दी ऑपरेशनल वाले टेम्परेचर पर आ जाता है, जिससे कि ये ऑपरेशनल जल्दी हो जाती है, स्विच जल्दी हो जाएगी आपकी cng। और कोई बहुत बड़ा बेनिफिट नहीं है। बट हाँ, काफ़ी लोग ये कहते सुनेंगे कि इसका बहुत नुकसान भी है कि डायफ्राम ख़राब हो जाता है, रिड्यूसर ख़राब हो जाता है। तो देखो, रिड्यूसर ख़राब होना और डायफ्राम इसके डैमेज होने के अभी तक कोई भी ऐसे प्रमाण ऐसे किसी cng kit मेकर ने या किसी कंपनी ने ये नहीं कहा है कि सिर्फ और सिर्फ कूलेंट Connection की वजह से या फिर Water Connection की वजह से इसका रिड्यूसर ख़राब हो गया जी, या इसके डायफ्राम ख़राब हो गए, तो ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ और सिर्फ इसमें भी चार दीवारी पे रन होता है। देख रहे हैं हम, गोल सा ये रिड्यूसर है, इसमें सिर्फ और सिर्फ चारों तरफ कूलेंट Connection जो होता है, मतलब जो कूलेंट होता है वो आगे चारों तरफ मूव करता है, चारों तरफ रहता है, ताकि इसका टेम्परेचर बना रहे और ये जल्दी स्विच हो जाए cng पर। बाकी इससे कोई माइलेज का लेना देना नहीं है कि आप सोचें कि माइलेज बहुत अच्छा रहेगा या इसकी लाइफ स्पैन बढ़ जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ इसीलिए होता है कि भैया आपको गाड़ी बहुत ज़्यादा सर्दी में है, आपने आजकल भी देखा होगा दिल्ली में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है, तो ऐसे में क्या होता है, एक डेढ़ किलोमीटर के बाद स्विच होती है cng पर। बट अगर आप कूलेंट Connection करवा लेंगे अपनी cng kit में तो ये जल्दी होना शुरू हो जाएगा, मतलब स्टार्ट हुई गाड़ी और 20 से 30 सेकंड में, 40 सेकंड में ये आपका cng पे शिफ्ट हो जाएगी, तो इससे भी कम टाइम लगेगा। तो जो लोग ये कह रहे थे कि भाई कूलेंट Connection के बारे में बताइए, काफ़ी मेरे पे मेल भी आ रहे थे इसके लिए कि कूलेंट Connection कितना इंपॉर्टेंस है। आशा करता हूँ कि उनको उनका उत्तर मिल गया होगा। और अभी भी आपका कूलेंट Connection से रिलेटेड कोई इशू है, कोई डाउट है, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछेगा, मैं निसंदेह उसका आंसर दूंगा। तो दोस्तों बने रहेगा मेरे साथ, जल्दी मिलूंगा अगले वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद।